किसान साथियों, आज हमारे साथ स्टूडियो में है मिस मानसी नौटियाल, जो विभाग प्रमुख हैं कृषि विज्ञान देवभूमि विश्वविद्यालय में। तो बहुत बहुत स्वागत है मानसी जी आपका हमारे स्टूडियो में।
बहुत-बहुत धन्यवाद आपका कि आपने मुझे एक बार फिर मौका दिया यहाँ आने का और मैं अपने किसान भाई-बहनों को नमस्कार करूँगी जो इस टाइम मुझे सुन रहे हैं।
मानसी जी, आज का विषय बहुत ही रोचक है और हमारे किसान साथियों के लिए वो फ़ायदेमंद भी है। विषय मैं आपको बता देता हूँ, मिश्रित खेती पर आज हम बात करने वाले हैं और हमारे किसान साथियों के मन में भी अब ये प्रश्न उठ रहा होगा कि मिश्रित खेती है क्या?
हाँ जी। देखिए, मिश्रित खेती क्या होता है, हमारे किसानों के पास जो भी ज़मीन है, जो भी एग्रीकल्चर लैंड है उनके पास, उसमें एक से ज़्यादा फसल उगाना, सिर्फ फसल पे निर्भर ना रहना, उसके साथ पशुपालन भी करना। और पशुपालन आपका चाहे वो दूध के लिए उत्पादन के लिए हो, चाहे अंडे के लिए हो, चाहे उन तो ये हम पशुपालन साथ में करते हैं, इसका मतलब होता है मिश्रित खेती।
हम्म हम्म हम्म। इसके अलावा जैसे हम तरह तरह की फ़सलें भी लेते हैं, एक हमारी मुख्य फ़सल होगी, उसके साथ हमने तीन चार अन्य फ़सलें भी ली हैं, तो इस तरह से अगर हम करते हैं तो क्या उसको भी हम मिश्रित खेती कहेंगे?
हम्म हम्म। बिल्कुल। नहीं, मिश्रित वो मिश्रित खेती नहीं कहलाएगी। यहाँ पे थोड़ा-सा अ, हमारे किसान भाई-बहनों को कन्फ्यूजन हो जाता है कि मिश्रित खेती और मिश्रित फसल, उसको हम कहेंगे मिश्रित फसल। फसल में हम क्या करेंगे, एक से ज़्यादा फसल तो हम लेंगे एक ही ज़मीन के अंदर, पर वहाँ पे हम पशुपालन को साथ में नहीं लेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
पशुपालन हम साथ में लेंगे मिश्रित खेती में। वो इंटीग्रेटेड एक फार्मिंग का सिस्टम हो जाता है मिश्रित खेती और मिश्रित फसल में सिर्फ हम फसलें लेंगे, क्या है वो किसी भी प्रकार की फसल हो, क्या है वो हमारा गेहूँ हो, हमारा धान हो, उसके साथ हम सब्जियाँ ले रहे हैं, तो उसको सिर्फ हम मिश्रित फसल बोलेंगे। पर उसकी शर्त यह होगी कि हम एक से ज़्यादा उसमें फसल लेंगे।
जी, क्योंकि अब हम अपनी मुख्य फसल के साथ अन्य फसल भी ले रहे हैं, इसके अलावा और भी जैसे पशुपालन, डेयरी उद्योग, ये तमाम कर रहे हैं, तो अच्छा खासा लाभ तो इससे हमारे किसान साथियों को होगा ही।
बिल्कुल, बिल्कुल, अच्छा खासा लाभ होगा। इसका मेरे को ऐसा लगता है लाभ इसलिए होगा क्योंकि हमारे जो किसान होगी उसकी साल भर आमदनी आती रहेगी। वो किसी भी बारिश या किसी भी सीज़न को लेकर, क्या वो गर्मियाँ हो, सर्दियाँ हो, बारिश हो, उस पर डिपेंडेंट नहीं रहेगा। और किसी कारणवश हमारे किसान की अगर खेती फसल जो है नुकसान हो जाती है, हमारा जैसे कि भारतवर्ष का एक वर्षा चक्र है, वो वर्षा चक्र कभी ज़्यादा होता है, कभी कम होता है, कभी ओले पड़ जाते हैं, कभी ठंड ज़्यादा हो जाती है, तो फसल हमारी ख़राब हो जाती है। तो हमारा किसान ने जो भी लागत लगाई है वो निकल नहीं पाती है अगर वो सिर्फ फसल पे निर्भर रहता है।
हम्म हम्म। जी।
पर अगर वो मिश्रित खेती के तरफ जाके पशुपालन भी करता है, अगर उसकी फसल का नुकसान भी होता है थोड़ा बहुत, किसी भी कारणवश, क्या है उसमें कोई बीमारी लग गई, कीट लग गया, ज़मीन से उसको पूरे जो उसके न्यूट्रिएंट होते हैं वो नहीं मिले, कुछ भी कारण है, पर उसके पास एक विकल्प रहेगा कि उसके पास पशुपालन है। पशुपालन के ज़रिए वो उसके अंडे बेच के या उसके गाय का दूध बेच के अपनी जो लागत है कम से कम वो तो निकलवा ही सकता है और साल भर एक उसके पास इनकम का ज़रिया रहेगा।
जी, इतने लाभ जब हमारी इस मिश्रित खेती से हमें मिल सकता है, उसके बाद भी हम देख रहे हैं कि किसान इस आधुनिक तरीके को नहीं अपना रहे हैं, क्यों उनके सामने ये दिक्कतें आ रही हैं?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अभी हमारे किसानों को इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है और कुछ किसानों को अगर जानकारी भी है तो उनको ये नहीं पता है कि किस तरीके से इस चीज़ को करना चाहिए। और थोड़ा हमारा किसान, मुझे ऐसा लगता है हमारे भारतवर्ष में, हमारे उत्तराखंड की बात कर ले तो किसान थोड़ा सा डरता है कि अगर मैंने ये चीज़, नई चीज़ इस्तेमाल करी, नई चीज़ मैंने उगाई, मेरे को इसमें ज़्यादा मुनाफा होगा। तो मुझे ये दो चीज़ें प्रमुख लगती है कि ये दो चीज़ें प्रमुख कारण है कि हमारा किसान इस तरफ नहीं बढ़ पा रहा है।
एक से ज़्यादा फसलें अगर हम लेते हैं तो इससे जो हमारी भूमि है उसकी उर्वरक शक्ति भी तो बढ़ती है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हमारे जब हम जब किसी मिश्रित खेती की बात कर ले या मिश्रित फसल की भी बात कर ले, हम दोनों में से अगर कोई भी चीज़ कर रहे हैं, हमारा किसान कर रहा है, तो इसके लिए एक प्लानिंग होना बहुत ज़रूरी है कि हम कौन सी फसल वहाँ पे लगाएंगे। कभी भी दो फसल ऐसी नहीं लगेगी जिसका हमारा न्यूट्रिएंट का लेवल एक जैसा हो। जैसे कि हमारी दालें हो गई, जैसे हमारा आप उसकी बात ले लें, सरसों हो गए, हमारे सरसों को सल्फर बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, तो कभी भी हम उसके साथ वैसी फसल नहीं लगाएंगे जिसको सल्फर ज़्यादा चाहिए होगा। हम उसके साथ ऐसी फसल लगाएंगे जिसके सल्फर की ज़रूरत होगी उस फसल की, वो कम रहेगी।
हम्म हम्म।
दूसरे और भी कारण होते हैं, किसी किसी फसल की हाइट ज़्यादा होती है, लंबाई ज़्यादा होती है, तो वो दूसरी फसल को उसकी छाँव कर देता है, धूप नहीं आना देता है, और धूप नहीं आएगी तो हमारी फसल में फोटोसिंथेसिस नहीं होगा।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो वो चीज़ें हमें ध्यान में रख के अपनी मिश्रित खेती में भी और मिश्रित फसल में चीज़ें करनी पड़ती है।
जी, एक तो थोड़ा-सा हमें फसलों के बारे में ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा सरकार द्वारा भी क्या कुछ प्रयास किए जा रहे हैं ताकि हमारे किसान साथी आगे बढ़ें?
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हमारी जो सरकार है, तरह सेंट्रल गवर्नमेंट भी और हमारी स्टेट गवर्नमेंट भी कई तरीके की स्कीम चला रही है। अब मैं आपको लाइव स्टॉक इंश्योरेंस की बात करूं, ये स्कीम हमारी गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से चलती है, जिसमें कि हमारे जो हाइब्रिड ब्रीड की गाय भैंसें होती है उसके लिए पचास परसेंट तक की सब्सिडी हमारी सरकार देती है। इसके अलावा हमारी सरकार ने 2015 में परंपरागत कृषि विकास योजना बनाई है। हालांकि ये जैविक खेती को जैविक खेती को प्रमोट करती है, बट कहीं ना कहीं अगर आप मिक्स्ड ये मिश्रित खेती कर रहे हैं तो आप जैविक खेती को भी कहीं ना कहीं प्रमोट कर रहे हैं। तो इसके लिए सरकार बीस हज़ार पर एकड़ के हिसाब से तीन साल तक पैसा देती है। इसके अलावा हमारा national scheme for sustainable agriculture चल रहा है, ये भी एक इंटीग्रेटेड फार्मिंग को, इंटीग्रेटेड खे, खेती को प्र, प्रमोट करती है, आगे बढ़ावा देती है, जो कि एक हमारा मिश्रित खेती का ही एक पार्ट रहता है।
जी, और अगर हम अपनी मुख्य फसल के साथ और फसलें भी लेते हैं, कई बार क्या होता है प्राकृतिक आपदा से भी हमारी जो फसलें हैं वो नुकसान उनको हो जाता है, तो ऐसे में हमारे किसान साथियों को अगर वो मिश्रित खेती करते हैं तो लाभ मिल सकता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल, हम कोई भी फसल ले रहे हैं, हम कभी भी ऐसी फसल नहीं लेंगे जिसकी क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट, पानी की उसकी ज़रूरत हो गई या सूरज की रोशनी की ज़रूरत हो गई। कभी भी हम ऐसी फसल नहीं लेंगे जिनकी इनकी रिक्वायरमेंट एक सी हो। हम हमेशा ऐसी फसल लेंगे जिस जो दो फसलें लेंगे जिनकी हमेशा इन सब चीज़ों को लेकर रिक्वायरमेंट अलग अलग हो। एक को अगर पानी की बहुत ज़रूरत है तो दूसरे को कम होनी चाहिए। इस तरीके से हम प्लान करेंगे तो क्या होगा, अगर बाई चांस वर्षा चक्र या वर्षा चक्र या सिंचाई हमें नहीं मिल पाई, सिंचाई के लिए पानी नहीं मिल पाया, कुछ भी कारण हो सकता है उसका, नहीं मिल पाया, तो हम कम से कम हमारी जो दूसरी फसल है वो तो खराब ना हो। जैसे कि हमारी दालें हो गई, हमारी दालें हो गई, ये कम पानी लेती है।
हम्म हम्म हम्म।
और वहीं हमारा जैसे धान हो गया, हमारा गेहूं हो गया, इसके लिए अच्छा खासा पानी होना, जैसे हमारा गन्ना हो गया, इसके लिए पानी चाहिए होता है।
जी।
तो हम इसके साथ धा हम इसके साथ जो दालों को एक मिश्रित फसल के तौर पे लगा सकते हैं। तो ऐसे में क्या होगा, हमारी दाल क्या करती है, जो हमारा वातावरण में नाइट्रोजन रहता है उसको भी ज़मीन पे लेके आता है, जो कि अन्य अन्य जो फसल उसके साथ लगी रहे उसको नाइट्रोजन प्रदान करता है। तो ऐसे में हमारी दालें होती है दूस, दूसरी फसल को मुनाफा देती है। तो हम ऐसे करके प्लान करके एक हम मिश्रित फसल की योजना या मिश्रित खेती की योजना हम बना सकते हैं।
जी, खेती-बाड़ी के साथ अगर हम पशुपालन करते हैं तो इससे दुग्ध उत्पादन तो होता ही है।
हम्म हम्म।
इसके अलावा खेती-बाड़ी के लिए हम खाद भी बना सकते हैं, चाहे गोबर खाद की बात करें, केचुआ खाद की बात करें।
बिल्कुल, बिल्कुल। जब हम जैविक खेती की बात करते हैं तो हम जैविक खेती में यही बोलते हैं कि आप जो हमारी खाद गा गोबर खाद है या हमारा जीव अमृत है, निमास्त्र जीव अमृत हमारा जो होता है गाय का गौमूत्र होता है उससे बनता है। तो इनमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है। अगर इसे सही तरीके से पानी के साथ डाइल्यूट करके हमारे खेतों में डाला जाए तो ये एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी का काम करता है, जिससे बैक्टीरियल जो हमारे बैक्टीरियल प्रॉब्लम आती है ज़मीन पर और हमारे फसलों में वो नहीं होगी। और हमारी जैसे हमने मुर्गी पालन किया, जो मुर्गी का भी जो वेस्ट होता है वो इतना गर्म होता है और इतना न्यूट्रिशियस होता है कि सर्दियों में अगर वो हमारी मिट्टी के साथ मिलाया जाए तो काफ़ी अच्छा फसल की उत्पादन होती है। तो हम इस तरीके से हम जैविक खेती को भी प्रमोट कर सकते हैं साथ में। दूसरा मुझे ऐसा लगता है कि साल भर एक एम्प्लॉयमेंट जिसे हम रोजगार बोलते हैं, सिर्फ उस किसान के लिए नहीं जो कि कर रहा है, दो चार लोगों के लिए और एम्प्लॉयमेंट जो रोजगार होता है वो बन जाता है, क्योंकि एक किसान एक इंसान है, वो इतना सारा नहीं चीज़ें कर पाता है, कहीं ना कहीं वो अपने साथ हेल्पर एक रखेगा तो उस इंसान के लिए भी एक रोजगार पैदा हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत अच्छा विकल्प है और हमारे किसान भाई बहन इसको चीज़ों को कर, सरकार पूरी मदद कर रही है, सरकार ने बहुत सारी स्कीम्स बना रखी है, बल्कि हमारी सरकार की तरफ से क्रॉप इंश्योरेंस, प्ले स्टोर में क्रॉप इंश्योरेंस ऐप है। किसी भी कारणवश अगर हमारी फसल नहीं हो पाती है वर्षा के कारण, तो बहत्तर घंटे यानी तीन दिन के अंदर उसमें आप उस इंश्योरेंस का क्लेम ले सकते हैं।
जी, तो बड़े ध्यान से हमारे किसान साथी इस बातचीत को सुन रहे हैं और उनके दिमाग में भी अब हो रहा होगा कि भाई क्यों ना हम भी इस आधुनिक तरीके की तरफ बढ़ें ताकि हमें अच्छा खासा लाभ मिल सके। तो किसान साथियों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे मिश्रित खेती के बारे में?
मैं यही बोलना चाहूँगी कि बिल्कुल डरिए मत, सरकार आपके साथ है अगर आपको किसी भी कारणवश प्रॉब्लम हो रही है, नहीं आप ले पा रहे हैं, तो आपके नज़दीकी केवीकेज़ में आप जाइए या आपके आसपास इतनी सारी एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ है, बीएससी एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स है, टीचर्स हैं, आप उनकी मदद बिल्कुल लीजिए। और मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई भी एग्रीकल्चर का आपकी मदद करने से हिचकिचाएगा। आप उनकी मदद लीजिए, पूरी उनके साथ बैठिए, प्लानिंग करिए अपने क्षेत्र में, आपके क्षेत्र में कौन सी फसल अच्छी हो जाती है उस हिसाब से एक पूरी प्लानिंग करिए, उस किस चीज़ की एरिया में डिमांड है उस चीज़ की प्लानिंग करिए और एक मिश्रित खेती के तरफ आगे बढ़िए ताकि हमारा हम एक जैविक के जैविक खेती की तरफ भी बढ़ सके, हमारा वातावरण भी स्वच्छ हो पाए। जो कि हम अभी इनऑर्गेनिक खेती अगर हम करते हैं तो वो हमारे वातावरण के लिए हार्मफुल है, नुकसानदायक है। तो हम इंटीग्रेटेड मिश्रित खेती की तरफ जाएंगे तो हमारे वातावरण को भी कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली और डायरेक्टली उसका लाभ हो रहा है। तो इस चीज़ को करना चाहिए या इस चीज़ के लिए आगे आना चाहिए।
जी, और जैविक उत्पाद तो हमारी सेहत के लिए भी बहुत लाभदायक है।
बहुत अच्छी है। जो कोरोना काल अभी गया है, लोग अभी इसमें बहुत जागरूक हो गए हैं कि हमको जैविक के तरफ जाना चाहिए। तो ये बहुत अच्छा का है किसान भाई बहनों के लिए कि ये इस तरफ बढ़े, इंटीग्रेटेड की तरफ बढ़े, मिश्रित खेती की तरफ बढ़े, साथ में जैविक खेती को भी बढ़ावा दे। और अभी जो मार्केट का हाल है वहाँ पे जैविक प्रोडक्ट है उसकी अच्छी खासी मांग है। क्यों अच्छा खासा दाम मिल रहा है।
अच्छे खासे दाम उसको मिल जाते हैं अगर किस
और वो पहले नहीं था, पहले मैं मानती हूँ पहले नहीं था, पर जब से कोरोना काल गया है लोग अपनी सेहत को लेकर जागरूक हो गए हैं।
जी।
अपने इंस्टीट्यूट जहाँ मैं पढ़ाती हूँ वहाँ से मैंने शहद निकाला है और मैं खुद मेरे पापा को कफ, मेरे फादर को, मेरे पिताजी को कफ की प्रॉब्लम रहती है, तो मैंने, और मुझे खुद कोविड हुआ है तो मैं उसे लेके गई हूँ और मैंने पूरे कोविड में अपने उसी से शहद को ले लेके अपना कोविड ठीक किया है। और बिल्कुल शुद्ध शहद था। मार्केट में आप जाएंगे तो शहद के नीचे आपको चीनी मिलेगी।
जी, बिल्कुल। तो ये मिश्रित खेती अगर हम करते हैं तो इससे के साथ और भी कई चीज़ें हमें मिलते हैं जिसका लाभ हमें मिल सकता है।
हाँ,
तो उम्मीद करते हैं इस महत्वपूर्ण बातचीत का लाभ हमारे किसान साथी ज़रूर उठाएंगे। मिस मानसी नौटियाल, आज आप हमारे स्टूडियोज़ में आए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।